Hello friends, so welcome to my YouTube channel. So आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं billing system and invoice. Billing system हम कैसे जनरेट करते हैं, invoice कैसे जनरेट करते हैं एक Telecom Domain company में। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैंने एक अमेरिका की कंपनी में काम करा है जिसका नाम है चार्टर, और उस कंपनी में Telecom Domain काम कैसे करती है इसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो बना दिया था। अब हम देखेंगे उसी कंपनी में Billing System जनरेट कैसे होते हैं, कौन सा एप्लीकेशन यूज़ करके Billing System को जनरेट किया जाता है और उस Billing System जनरेट करने का फ्लो क्या होता है, वो सारे सा, सारे के सारे प्रोसेस को इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो पूरा वीडियो को देखिए और समझिए कि कैसे एक telecom domain company billing system generate करती है। और कई सारे मेरे फ्रेंड्स का कमेंट भी था कि वो एक Billing System को समझाने के लिए कैसे Billing System जनरेट होता है। तो ओवरऑल मैं बताने वाला हूँ कि Billing System कुछ बहुत बड़ा चीज़ नहीं है, बहुत कॉम्प्लेक्स टॉपिक नहीं है। Billing System नॉर्मली आपका डे टू डे लाइफ का एक पार्ट है, जो आप जब भी कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदते हो तो एक शॉपकीपर आपको रिसिप्ट देता है, एक पर्ची देता है जिसमें आपका प्रोडक्ट का सारा डिटेल होता है, नाम होता है, प्लस आपके चार्जेस जो उधर लगाए हुए आते हैं वो होते हैं। तो मतलब कि Billing System आपका डे टू डे लाइफ का ही पार्ट है। आप रोज़ कोई ना कोई सर कस्टमर से सामान आप, आ, कोई ना कोई आप रोज़ सामान खरीदते हो शॉपकीपर से, आप एक एज अ कस्टमर हो और आप पैसा देते हो, लेते हो, लेन देन काम करते रहते हो। तो जो भी एक पुर्जा तैयार होता है, जो भी रिसिप्ट तैयार होता है, Billing System उसी का पार्ट है, वही Billing System है। ठीक है, अब बात करते हैं Telecom Domain में। तो Telecom Domain में भी कुछ बहुत सारे सर्विसेज हैं और वो बहुत सारे कस्टमर उससे जुड़े हुए होते हैं, तो उन कस्टमर को भी Billing System देना पड़ता है। तो हम यहाँ देखेंगे कि Billing System ओवरऑल कैसे जनरेट होता है। ये बहुत ही अच्छा टॉपिक है और ये एक बिजनेस का बहुत बड़ा पार्ट है, इससे बिजनेस को काफ़ी इम्प्रूव होता है Billing System जनरेट करने पे। तो आइए एक एक करके देख लेते हैं कि Billing System में क्या हम यूज़ करते हैं, कौन सा एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और क्या उसका प्रोसेस होता है। ठीक है, सबसे पहले हम थोड़ा जानेंगे बिलिंग टाइप के बारे में। बिलिंग जो बिलिंग टाइप कई तरह के हो सकते हैं। मैंने बेसिकली हमारे कंपनी में पांच तरह के Billing System जनरेट होते थे। अब ये कंपनी टू कंपनी वैरी करता है। जैसे एक एप्लीकेशन, ज़रूरी नहीं है कि एक ख़ास एप्लीकेशन से ही Billing System जनरेट हो। हो सकता है वो एप्लीकेशन आईकम्स हो, क्वाहा हो, क्वाका हो, गेटवे हो, एट्सेट्रा, या ओ एस एम, कुछ भी हो सकता है। तो एक प्रीपेड, दूसरा पोस्टपेड, ये आपको पता ही है, ओवरऑल सब लोग जानते हैं। इंटरकनेक्ट बिलिंग, यानी कि आप एक कस्टमर हो और कई सारे आपके पास सर्विसेज हैं, तो सबका Billing System एक दूसरे से कनेक्ट है। रोमिंग चार्ज, मतलब आप कैलिफोर्निया में रह रहे हो और आपको किसी फ्रेंड के घर या किसी रिलेशन के घर, रिलेटिव्स के घर चलना, जाना पड़ गया शादी में, तो आप वहाँ से कैलिफोर्निया चले गए मियामी। जब आप मियामी जाओगे तो वहाँ पे आपके उस सर्विस के चार्ज लगेंगे, तो उसका वही है रोमिंग चार्ज। और कन्वर्जेंट बिलिंग जो है, आपने कोई ऑफिस खोल रखा है, उसमें बहुत सारे किसी खास Telecom Domain की सर्विसेज यूज़ हो रही हैं, ठीक है, तो सारा बिल आप पे फट के आएगा, ठीक है। यूज़ करने वाले कोई और होंगे, पर जितना भी बिलिंग जनरेट होगा वो आपके नाम होगा। तो वही कन्वर्जेंट Billing System यही है। तो बस ये ज़्यादा इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत नहीं है, बस इस पर आप ध्यान दें कि Billing System टाइप है और Billing System क्या होता है। हम अभी मेन बात करेंगे application पे कि Billing System हम application के तौर पे कैसे उसको जनरेट करते हैं। तो मैंने आपके लिए यहाँ एक क्रिएट करा है, ये application है। एक्चुअली में ये एक डमी application है, इसको सीरियस नहीं लेना। हमारे company में किस तरह से Billing System जनरेट करते हैं application का यूज़ करके, वो application कोई भी हो सकता है। हो सकता है कि अगर विप्रो अपना company का जो विप्रो जो है अपना application अलग यूज़ करती हो Billing System जनरेट करने का, टेलस अपना अलग रखती हो, ठीक है, एस सी एल अपना अलग रखती हो, वगैरह वगैरह जो भी हो। तो मैं किसी, किसी application का कॉपी नहीं करा, मैंने एक डमी तैयार कर दिया है। application डिफरेंस हो तक डिफरेंट हो सकता है, पर Billing System जनरेट करने का जो process है सेम ही होता है। थोड़ा बहुत इधर उधर एकदम लाइटली चेंज होता है, वो भी डिपेंड करता है कि आप सर्विसेज कैसे देना चाह रहे हो, कस्टमर इस तरह लेना चाह रहा है, ठीक है। ठीक है, तो अब हम देखते हैं, हमारा एक कस्टमर है। मान लीजिए मैं एक ऑफिस में बैठा हुआ हूँ, आपके सामने जो वीडियो पे स्क्रीन दिख रही है, स्क्रीन दिख रही है वीडियो में, वो एक application है जिसका नाम Billing System है, और मैं एक प्रोवाइडर हूँ। मेरे पास एक कस्टमर आया, उसने कहा कि मुझे तीन सर्विसेज चाहिए। मैं आपको एकदम रियल इन्वायरमेंट में बता रहा हूँ। हमारे पास एल एम में टेस्ट केस आते थे कि कस्टमर का डिमांड है, कस्टमर का रिक्वायरमेंट है कि वो H S D plus T V plus phone, वो हमें तीन सर्विसेज दे। ये कस्टमर का डिमांड है। अब इस टेस्ट केस को हम नज़र में रखते हुए हम Billing System का application ओपन करते हैं, ठीक है। तो कस्टमर का डिमांड हमारा क्या था? इंटरनेट सर्विस उसको चाहिए, केबल चाहिए यानी कि टेलीविज़न चाहिए, सॉरी, अ, केबल सर्विस चाहिए, टीवी सर्विस चाहिए, और उसको क्या चाहिए? टेलीफोन चाहिए, टीवी सर्विस चाहिए और इंटरनेट चाहिए। एच एस डी का मतलब इंटरनेट, टीवी और फ़ोन, ठीक है। तो आप देख सकते हैं हमने इंटरनेट ले लिया, ठीक है, उसके बाद मैंने टीवी सर्विस ले लिया, ठीक है, और एक वीआईपी फ़ोन ले लिया।
हमें तीन सर्विस देने हैं, तो इसीलिए इस Billing System में बहुत सारे सर्विसेज होंगे। इनमें से हम वही सर्विस सेलेक्ट करेंगे जो सर्विस हमें कस्टमर को देनी है, यानी कि जो हम, जिसका हमें Billing System जनरेट करना है। हमने चूज़ कर लिया इंटरनेट सर्विस, टीवी सर्विस और वीआईपी फ़ोन सर्विस। ठीक है, फ़िलहाल अभी कस्टमर का डिमांड है कि वो सिर्फ तीन सर्विस चाहता है, इसके अलावा कोई सर्विस वो नहीं चाहता है। अब हम यहाँ से इस एप्लीकेशन में उस तीनों सर्विसेज को सेलेक्ट कर लेंगे, या वो रेडियो बटन टाइप का होगा, या कॉम्बो बॉक्स टाइप का होगा, या इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट सर्विस होगा। यानी कि आप अगर आपको चाहिए तो इंक्रीमेंट कर दीजिए, नहीं चाहिए तो छोड़ दीजिए। यानी कि वो सर्विस, वो वैल्यू ज़ीरो होगा और जैसे हम इंक्रीमेंट करेंगे तो वन हो जाएगा। मेरी बात समझ रहे हैं? तो ये अलग-अलग यूआई का पार्ट है, इस पर हम फोकस नहीं करेंगे, पर फ्लो सेम है। जैसे हम इस सर्विस को सिलेक्ट करेंगे, एप्लीकेशन का रूल है, नियम है Billing System का कि हम नेक्स्ट पे क्लिक करें। तो जैसे हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे हमारे पास एक और स्लाइड आएगा। ऐसे करके स्लाइड आते रहेंगे। तो हमने एक एक्सेल पे बनाया हुआ है शीट, वहाँ हम आपको समझाएँगे कि अगला जब स्लाइड आएगा तो किस तरह का स्लाइड आएगा, वो हम दिखाएँगे आपको। देखिए, जब हमने तीन सर्विसेज ले लिए तो हमारे पास एक नया स्लाइड आया। उसमें क्या क्या इंफॉर्मेशन होगी? इंफॉर्मेशन होगी लोकेशन, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है Billing System का। किस लोकेशन पे हमें वो सर्विसेज देनी है। यानी कि अगर आपका घर दिल्ली में है तो कोई दिल्ली का आपके घर का एड्रेस तो होगा, ठीक है, वो एक टेरिटरी है। तो यूएसए में क्या होता है, अलग-अलग एरिया का, अलग-अलग टेरिटरी का एक लोकेशन होता है, उस लोकेशन का नंबर होता है जहां पर चार्टर अपने सर्विसेज को प्रोवाइड करती है। ये लोकेशन कंपनी खुद बनाती है कि कहाँ हमें सर्विसेज कैसे देनी है, क्या चार्ज लगेंगे वगैरह वगैरह जो भी हो। तो अब हम लोकेशन डालेंगे जो भी वन टू थ्री फोर फाइव मान लीजिए। अब Billing System किसके नाम से जनरेट होगा, मान लीजिए मैंने ले लिया है डबल ट्रिप, अ, ए ए करके और उसका लास्ट नेम है, ठीक है, ये हमारा है पहला नाम और आखिरी नाम, यानी कि फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, जिसके नाम पर सर्विसेज जारी हैं। ध्यान रहे, इसमें कोई कॉम्प्लेक्स वाली बात नहीं है फ्रेंड्स। मैंने सर्विसेज ले लिए, अब हमें सारी इन्फॉर्मेशन देनी है किसके नाम से जनरेट होगा। हम उसका टेलीफोन डालेंगे, कुछ भी टेलीफोन हो सकता है, ठीक है।
अब उसका हम जिप कोड डालेंगे। जिप कोड बहुत ज़रूरी है, किस लोकेशन पे देनी है ये बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। कुछ भी ले लेंगे एक्स वाई जेड। अब देखिए होम टाइप क्या है। हो सकता है कि अगर आप जिस एप्लीकेशन से Billing System जनरेट कर रहे हो उसमें होम टाइप हो भी या ना भी, पर ये डिपेंड करता है कंपनी पे कि वो किस तरह की सिक्योरिटी और कितना इन्फॉर्मेशन देना है, कितना इन्फॉर्मेशन लेना है। कुछ कंपनियां होती हैं जो सारा इन्फॉर्मेशन लेती हैं अपने कस्टमर का कि वो आधार कार्ड भी दे, पिन, आ, अपना पैन कार्ड भी दे, अपना ग्रीन कार्ड भी दे। समझ रहे हैं मेरी बात? जैसे इंडिया में एक आधार कार्ड पे काफ़ी काम हो जाता है। पहले तो लोग सिम ले लेते थे किसी दूसरे के आईडी पर और वेरिफिकेशन का कोई चक्कर नहीं होता था, ये आप भी जानते हैं। पर अब वेरीफाई भी हो रहा है और फ़ोटो भी खींची जा रही है, जिसका आधार कार्ड है वो उसको, उसको जाना कंपलसरी है। तो ये रूल्स में थोड़ा चेंजेस हैं। ऐसे वहाँ यूएसए में भी ऐसे ही है। होम टाइप का मतलब आपका अपना होम है या आप रेंटर हो, क्या हो, आपका ऑफिस है या नहीं है, समझ रहे हैं? होम टाइप देना ज़रूरी है। आप अपना स्ट्रीट एड्रेस बताओ। अब हो सकता है कि मेरा जिप कोड 12345 हो पर उसमें कई सारे स्ट्रीट हो, तो स्ट्रीट का एड्रेस भी होता है पार्टिकुलरली। जैसे मान लीजिए A B A D S मान लिया मैंने 2345 करके 16 और बी, ये एक स्ट्रीट मान लीजिए, स्ट्रीट का नंबर है ये। यूएसए में कुछ ऐसा ही होता है। अब देखिए सर्विस कोड ज़रूर देंगे, हो सकता है नहीं भी हो पर हो भी। हम कभी सर्विसेज को नाम से भी लेते हैं और कुछ कुछ ऐसे Billing System के एप्लीकेशन होते हैं जो सर्विस के कोड पे इंस्टॉल होते हैं। जैसे मान लीजिए एच एस डी का कोड है वन टू थ्री बी सिक्स। अब ये कोड हमें याद रखना होगा। जैसे आईकॉम्स है, एक ऐसा एप्लीकेशन आईकॉम्स जहाँ पे जो भी Billing System जनरेट होता है वो कोड के बेस पे होता है। वहाँ सर्विसेज नहीं लिखना होता इंटरनेट और केबल और फ़ोन, वहाँ लिखना होता है इंटरनेट का कोड क्या है, तो L Z zero zero five, ये इंटरनेट का कोड है, ठीक है। अब देखिए क्लॉक टाइप बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। क्लॉक टाइप आपको मिलेगा नहीं, पर ये मुझे इंटरनल पता है क्लॉक टाइप क्या होता है। बहुत सारे एप्लीकेशन इसको यूज़ नहीं करती है, पर हमारे कंपनी में भी यूज़ नहीं होता है। पर ये इस कम, ये एक क्लॉक टाइप पार्ट है जो मैंने अपनी तरफ से बताया, जो मेरे मैनेजमेंट लेवल की जो हमारी मीटिंग होती है, क्लॉक टाइप को वो इंक्लूड करना चाह रहे थे, पर उन्होंने कहा कि नहीं इसकी ज़रूरत नहीं है। क्लॉक टाइप क्या होता है, जैसे कि आधी रात पे आप ग्यारह बजे के बाद इलेवन ओ क्लॉक आप सर्विस बंद कर देते हो, यानी कि कोई भी इंटरनेट यूज़ नहीं करता है फैमिली वाले ग्यारह बजे के बाद या कोई भी सर्विसेज, और आपको सुबह पाँच बजे तक आपको सर्विस स्टॉप चाहिए, तो उतने घंटे का जो बिलिंग होता है <laughs> उतने घंटे का वो कंपनी आपसे चार्ज नहीं लेगी। ये बहुत अच्छा फैसिलिटी है, पर ये नॉट एप्लीकेबल <laughs> अभी है, ठीक है ना। क्लॉक टाइप यही है, आप समझ रहे हैं। आप मान लीजिए बारह बजे से लेकर तीन बजे चार बजे अर्ली मॉर्निंग तक आपको इंटरनेट सर्विस यूज़ नहीं करना है, तो उतना देर तक इंटरनेट सर्विस वो नहीं देगा, उसका Billing System जनरेट नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद जब आप ये सारा इन्फॉर्मेशन दे देंगे, इन्फॉर्मेशन सारा डाल देंगे अपने एप्लीकेशन में, और फिर आप नेक्स्ट क्लिक करेंगे तो आपके पास एक नेक्स्ट स्लाइड फिर आएगा।
अब देखिए हमारा आ गया, तीन सर्विसेज चाहिए था हमको ना। अब ये तीन सर्विसेज, पहला है टेलीविज़न। अब हम टेलीविज़न का सर्विस ले रहे हैं तो किस तरह का पैकेज हम लेना चाह रहे हैं अपने चैनल, क्या क्या चैनल हो मेरे पास, एच बी ओ आए, एक्शन, यू टी वी वगैरह वगैरह, जो भी वो चैनल, बहुत सारे चैनल होते हैं, एच बी ओ आए, स्टार मूवीज़ आए, डिस्कवरी आए, नेशनल ज्योग्राफिक आए, पोगो आए, कार्टून नेटवर्क आए, सारे चैनल आए। तो अगर कस्टमर का डिमांड है नहीं मुझे नॉर्मल चाहिए, रेगुलर, जिसमें सौ चैनल हो, तो कस्टमर का अगर डिमांड है रेगुलर तो वो वो रेगुलर सर्विस को हाईलाइट करेगा या उस पर टिक कर देगा या उसको ले लेगा या उसके कोड को ले लेगा। मेरे बात गौर से समझिएगा, अगर कस्टमर को सिर्फ रेगुलर सर्विस चाहिए, यानी कि सिर्फ सौ चैनल, उसको हंड्रेड चैनल चाहिए, उससे ज़्यादा चैनल नहीं चाहिए, तो वो रेगुलर वाला पैकेज लेगा। उस एप्लीकेशन में होगा कि हाँ ऐसे आपको जनरेट करना है। कस्टमर ने कहा नहीं मुझे गोल्ड चाहिए, तो गोल्ड चाहिए का मतलब दो सौ चैनल, तो चार्जेस बढ़ेंगे, Billing System में चार्जेस बढ़ेंगे। तो वो क्या करेगा, गोल्ड वाले को, गोल्ड वाले चैनल को क्लिक करेगा और टिक करके उसको भी ले लेगा। यानी कि गोल्ड चैनल के लिए सिल्वर का भी होना ज़रूरी है, रेगुलर का भी होना ज़रूरी है। यानी कि रेगुलर में आपको सौ चैनल है, सिल्वर चैनल में आपको एक सौ पचास चैनल है, यानी वन हंड्रेड फिफ्टी। और जब गोल्ड लेंगे तो टू हंड्रेड चैनल, जब डायमंड लेंगे तो हो सकता है आपको साढ़े तीन सौ चैनल हो। मेरी बात समझ रहे हैं? तो ये डिपेंड करता है कि कस्टमर किस तरह का अपना रिक्वायरमेंट रखा है, ठीक है। अब जब हम Billing System का पैकेज यानी कस्टमर का रिक्वायरमेंट के हिसाब से पैकेज ले लिए, अब हम क्या क्या देंगे, डिवाइस में क्या क्या देंगे। जो सर्विस ले रहा है वो टीवी का कौन कौन सा डिवाइस जाए, वायर जाएगा, बिल्कुल जाएगा, वायर भी जाएगा, सेटअप बॉक्स जाएगा, बिल्कुल जाएगा, एसडी मॉनिटर, कस्टमर कहता नहीं मुझे एसडी मॉनिटर नहीं चाहिए, तो इसको स्किप कर देंगे। हमें उस पर उसको हाईलाइट नहीं करना है, उसके रेडियो बटन, रेडियो बटन को क्लिक नहीं करना है या उसका कोड हमें नहीं डालना है। अगर हम कोड डालेंगे तो ये भी सर्विसेज कस्टमर को जाएगा। कस्टमर टाइप, अब जो कस्टमर हमसे जुड़ा है वो किस तरह का है, न्यू कस्टमर है या रेगुलर कस्टमर है, यानी कि पुराना कस्टमर है या न्यू कस्टमर है। तो अगर न्यू कस्टमर है तो न्यू कस्टमर पे क्लिक करेंगे, अगर रेगुलर है तो रेगुलर पे क्लिक करेंगे। तो फिलहाल हम न्यू वाला ले लेते हैं, ठीक है। सर्विस टाइप, कस्टमर किस तरह का सर्विस चाह रहा है, छः महीने बाद वो अपना सारा सर्विस कटवा देगा, या सीजनल। सीजनल का मतलब होता है कस्टमर चाहता है सिर्फ समर टाइम के लिए रहे, यानी कि छः महीना सात महीना, क्योंकि यूएस में क्या होता है तीन चार महीने तक इतना ज़्यादा बर्फ़ गिरता है, इतना ज़्यादा वो ठंडा रहता है कि लोग अपना अपना एरिया को छोड़ के किसी दूसरे जगह, दूसरे कंट्री में या नेबर कंट्री में जाके सेटल रहते हैं।
तो इस तरह की सर्विस को बोलते हैं सीजनल सर्विसेज या ईयरली, या पूरे एक साल का सर्विस लेगा, जो भी कस्टमर का रिक्वायरमेंट हो। तो मैंने ले लिया है हाफ ईयरली। मान लीजिए कस्टमर का रिक्वायरमेंट नहीं, वो आधा छः महीना अपना लेना चाह रहा है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, tipsy non tipsy installation type. Tipsy का मतलब होता है कस्टमर चाह रहा है कि अपनी सारे सर्विसेज को वो खुद अपने हाथ से इंस्टॉल करेगा। तो अगर इस तरह का कस्टमर का रिक्वायरमेंट हो तो हम टिप्सी पे क्लिक करेंगे। अगर इस तरह का रिक्वायरमेंट नहीं हो, वो चाहता है नहीं Telecom Domain से एक बंदा आए, सर्विस प्रोवाइडर अपने बंदा को मेरे घर भेजे और सारे सर्विसेज को वो अपने हाथ से खुद इंस्टॉल करे, कस्टमर सिर्फ पैसा देगा और इंस्टॉल नहीं करेगा। तो मेरा रिक्वायरमेंट है कस्टमर का कि नहीं, कंपनी से कोई प्रोवाइडर आए और वही इंस्टॉल करे, ठीक है। तो ये नॉन टिप्सी, नॉन टिप्सी का मतलब आप हाथ नहीं लगाओगे, आप इंस्टॉल नहीं करोगे, वो कंपनी का बंदा आएगा खुद इंस्टॉल करेगा। और टिप्सी का मतलब आप खुद खुद से इंस्टॉल करोगे। तो ये सारे एप्लीकेशन में होते हैं, इन्फॉर्मेशन देनी पड़ती है वहाँ पे, प्री पे या पोस्ट पे, आप पैसा अभी देना चाह रहे हो या बाद में, जो भी हो, ठीक है। अब ये मैंने टेलीविज़न का कवर कर दिया है। अब हम आएंगे फ़ोन पे। देखिए मैंने ऊपर आपको यहाँ पे नाम वाम के साथ दिया था, रेगुलर, सिल्वर, गोल्ड, डायमंड। अब उसी चीज़ को हम थोड़ा कोड में देखेंगे, पर ये फ़ोन सर्विस है, याद रहे। मैंने टेलीविज़न, टेलीविज़न सर्विसेज के सारे कोड ले लिए हैं, दे दिए हैं। कस्टमर का डिमांड क्या था, एच एस, तीन चीज़ चाहिए था उसको, ट्रिपल प्ले, तीन चीज़ को ट्रिपल प्ले कहते हैं Telecom Domain की कंपनी, Telecom Domain के टर्म में। उसने टेलीविज़न के सारे सर्विसेज ले लिए थे, ठीक है, ये आप देख रहे हो। अब उसे चाहिए फ़ोन की सर्विसेज, ठीक है, आप यहाँ आए, फ़ोन की सर्विसेज चाहिए। तो कस्टमर फ़ोन में क्या चाहता है, पहला है R V S, regular voice service, या X V S, extra voice service, या extra voice service plus plus, S M S, M M S, V P N. Customer का अगर डिमांड है नहीं मुझे सिर्फ चाहिए एक्स्ट्रा वॉइस प्लस प्लस, तो हम एक्स्ट्रा वॉइस प्लस प्लस की सर्विसेज को ऐड कर लेंगे। उसको क्या चाहिए, वी आई पी फ़ोन, ठीक है, रेगुलर डिवाइस, वायर, तो जो जो इन्फॉर्मेशन चाहिए हम उसे ले लेंगे। कस्टमर क्या है, न्यू है, रेगुलर है, कस्टमर रेगुलर है, पहले से कस्टमर पुराना है, मान लीजिए टीवी का नया है पर फ़ोन पहले से यूज़ कर रहा है, सपोज that, तो मैंने रेगुलर कस्टमर ले लिया। चाहता क्या है, सीजनल सस्पेंड, चाहता है नहीं जब ठंडा का मौसम हो हम सर्विस बंद करा देंगे, क्यों, हम रहेंगे नहीं। और चाहता क्या है, टिप्सी, वो खुद इंस्टॉल करना चाहता है फ़ोन की सर्विसेज, तो वो टिप्सी जाएगा। अंडरस्टैंड। उसके बाद है H S D. H S D का मतलब होता है इंटरनेट। ये Telecom Domain का टर्म है, आपको ऐसे नहीं मिलेगा एच एस डी, गूगल पे आप एच एस डी मारोगे तो, पर ये Telecom Domain का टर्म है, उसको एच एस डी कहते हैं। और जब भी Telecom Domain में कोई भी कस्टमर तीन सर्विस लेना चाहता है तो उसको कहते हैं ट्रिपल प्ले। अगर दो सर्विस लेना चाहता है तो उसको कहते हैं डबल प्ले, और वो एक ही सर्विस लेना चाहता है तो उसको कहते हैं सिंगल सर्विस या सिंगल प्ले।
अब कस्टमर इंटरनेट कैसे चाहता है? वो चाहता है एल एस पी टेन, ये कोड है, मैंने आपको यहाँ नाम दिखाया था ऊपर सिल्वर डायमंड वगैरह, ये कोड है। अगर आप उसको एल एस पी टेन चाहिए, ठीक है, यानी कि, अ, एक तरह का प्लान है जिसमें लो और मीडियम हाई का है, ठीक है ना। एल एस पी का मतलब ये कोड मैंने अपने साइट से लग-, लगाया है जिसमें 10 एम बी पर सेकेंड हमें स्पीड देगा। ये मीडियम सर्विस है, ठीक है, एम एस पी, ये कोड है। अगर कस्टमर चाहता है कि नहीं मेरे पास 20 एम बी पर सेकेंड चाहिए, तब हम 20 एम बी पर सेकेंड को ले लेंगे। और वो चाहता है कि नहीं और स्पीड चाहिए, एक्स एच एस पी हंड्रेड, पाँच सौ, जो भी हो, तो उसके हिसाब से वो सर्विसेज को हम ले लेंगे। अब इंटरनेट को इंस्टॉल करने के लिए क्या वो मॉडेम चाहता है, कार्ड चाहता है, डिवाइस राउटर क्या है, तो उसको राउटर चाहिए, तो राउटर पे क्लिक करेंगे। उसका, उसका मांग है ओनू केबल भी चाहिए, उसको ओनू केबल भी दिया जाएगा। अगर उसके पास ओनू केबल है तो ओनू केबल नहीं लेगा, तो नहीं लेगा तो ओनू केबल का चार्ज Billing System में नहीं होगा। कस्टमर क्या है, कस्टमर नया है तो नया कस्टमर को नया पे क्लिक कर देंगे, न्यू कस्टमर है, ठीक है। कैसा चाहता है, ईयरली, पूरा एक साल का सर्विस चाहता है फ़ोन का, इंटरनेट का, तो बिल्कुल मिलेगा। सर्विस कैसा चाहता है, नॉन टिप्सी। तो ओवरऑल मैंने सारे इन्फॉर्मेशन आपको दिए कि एक Billing System कैसे जनरेट होते हैं। अब आगे देखिए, जब हम कस्टमर के सारे सर्विसेज, सारे रिक्वायरमेंट को हम कवर कर लेंगे कि उसका क्या रिक्वायरमेंट था, तब हम उस पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे या इंटर मारेंगे या स्लाइड वन पे, टू पे, थ्री पे जाएंगे। जैसा वो एप्लीकेशन होगा वैसे आपको ट्रेनिंग वहाँ मिलेगी। तो जैसे फाइनली ओवरऑल हम सब कवर कर देंगे, कंप्लीट कर देंगे, उसके बाद उस एप्लीकेशन के लास्ट स्लाइड पे हमारा जनरेट होगा ऑर्डर आईडी, लोकेशन और एस एफ आई डी, वो कुछ भी हो सकता है। मान लीजिए ऑर्डर आईडी से हम चेक करेंगे। अब हम एक, ये ऑर्डर आईडी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सबको नोट करना होता है और नोट करके एक जगह पेस्ट करना होता है। अब मुझे च-, अब मुझे जांचना है, मुझे देखना है कि मैंने जिस कस्टमर के लिए इस लोकेशन पर क्या-क्या सर्विस सेलेक्ट किए थे, क्या वो उसके सर्विसेज हुए हैं। जैसे कि आपका नाम, मान लीजिए आपका नाम कृतिका है और एक भाई का नाम वैभव है, तो वैभव ने कहा मुझे ये सर्विसेज चाहिए। कौन सी सर्विसेज? ये तीनों सर्विसेज।
वैभव का डिमांड है कि मुझे इंटरनेट, टीवी और फ़ोन तीनों सर्विसेज चाहिए ही चाहिए, और कृतिका का भी डिमांड है कि मुझे यही चाहिए सर्विस। तो अब जब मैंने वैभव और कृतिका का सर्विस बुक करा, स्लॉट बुक करा, सारे सर्विसेज कवर कर लिए, दे दिए, मैंने एक Billing System जनरेट कर दिया, तो हम पता कैसे करेंगे कि कृतिका और वैभव को वही सर्विसेज मिले हैं जो उनके रिक्वायरमेंट थे। तब हम ऐसे हालात में, ऐसे सिचुएशन में ऑर्डर आईडी को उठा के, ठीक है, एक एप्लीकेशन आता है OSM और UIM, जैसा कि मैंने बताया था OSM, UIM, OSM और UIM, ये दो एप्लीकेशन का मेंशन मैंने इससे पिछले वाले वीडियो में किया था। यहाँ डेटा फ्लो चेक, डेटा का फ्लो चेक होता है। फ्लो से हमें पता चलता है कि हमने कौन-कौन सी सर्विसेज वैभव को और कृतिका को दिए हैं, वो पूरी लिस्ट आएगी, पूरी लिस्ट उस एप्लीकेशन में दिखेगी कि कौन-कौन सी सर्विसेज वैभव को और कृतिका को मैंने दिया है। OSM क्या होता है? ऑर्डर सर्विस मैनेजमेंट, यानी ऑर्डर जो भी हुआ है उसके सर्विस को मैनेज करता है। और UIM है इन्वेंट्री मैनेजमेंट, ठीक है ना, ठीक है, UIM ये एक इन्वेंट्री मैनेजमेंट है कि वो सर्विसेज किस लोकेशन पर कहाँ गई है, क्या उस लोकेशन पर कोई दूसरा पहले से मौजूद तो नहीं है, ये भी देखना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो ये सारा इसी का पार्ट है। डेटा को या कोई भी Billing System को अगर हम जनरेट करते हैं तो उसका फ्लो हम चेक करते हैं। अब ये कंपनी का कोई भी एप्लीकेशन हो सकता है, हो सकता है चार्टर का OSM UIM हो, विप्रो का मान लीजिए XPS या ZPS, टेक महिंद्रा का मान लीजिए XPS, ये एक एप्लीकेशन का नाम है। किसी दूसरे कंपनी का एप्लीकेशन डी फ्लो एक नाम है, हो सकता है कुछ भी हो सकता है, पर डेटा का जो ऑर्डर सर्विस का जो तरीका है, फ्लो है, एकदम सेम होगा जैसा मैंने आपको बताया। थोड़े बहुत चेंजेस हो गए। सर्विस को बुक करने के लिए या तो हम सर्विस का नाम डालेंगे या तो उसका कोड डालेंगे, तो कोड आपको बताया जाएगा कि इंटरनेट का कोड क्या है, ठीक है। आप बिल्कुल फिक्र ना करें, वहाँ सारी ट्रेनिंग दी जाती है। तो ऐसे जनरेट होता है हमारा बिलिंग। अब हम अगर देखेंगे हमारा सारा डेटा फ्लो सही से सक्सेसफुली हो गया, तब हम जाके एल एम में, ए ए एल एम में जाके क्या करेंगे। एल एम पता है आपको क्या होता है? एप्लीकेशन लाइफ साइकिल मैनेजमेंट। यहाँ टेस्ट केस आते हैं यूएस से, जो भी क्लाइंट होती है हमारी वो टेस्ट केस सारा एल एम में अपलोड करती है और हम एल एम की मदद से टेस्ट केस निकाल के सारे सर्विसेज को बुक करते हैं, Billing System जनरेट करके फिर हम टेस्ट केस को क्या करते हैं, पास कर देते हैं। अगर ये सारा फ्लो सक्सेसफुली चल गया, हम लिखेंगे टेस्ट केस पास।
अब ये हमारा जो Billing System जनरेट होगा ये रिफ्लेक्ट करेगा वहाँ पर जो उनका डेटा सर्वर है, सर्वर है उनका जो एसक्यूएल का, माई एसक्यूएल से जो कंट्रोल करते हैं सारे सर्वर पे, वहाँ पे डेटा रिफ्लेक्ट होगा और वहाँ वो Billing System जनरेट होगा। ठीक है, अब इसमें कोई मुश्किलात नहीं है, कोई भी इसमें डिफ़िकल्टी वाली बात नहीं है। मैंने एक डमी एप्लीकेशन को बना के आपको दिखा दिया। एक बार फिर से मैं आपको समरी बता दे रहा हूँ कि ये हमारा Billing System का एप्लीकेशन है। जो भी सर्विसेज हमको चाहिए होता है हम यहाँ से सेलेक्ट करते हैं, नेक्स्ट क्लिक करते हैं, फिर हमें एक नेक्स्ट स्लाइड पर ये एप्लीकेशन लेके जाता है और वहाँ से हम कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं जो कि काफ़ी मैंडेटरी होता है। ठीक है, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कि अगर आपको एयरटेल या जियो का कोई भी अगर आपको राउटर लगवाना हो अपने घर पे इंटरनेट के लिए, तो जाहिर सी बात है आपका आधार कार्ड लगेगा, आपकी इन्फॉर्मेशन लेंगे, आपका फ़ोटो खींचेंगे, जैसा कि मेरे साथ हुआ था। ठीक है, जब मैं सर जब मैं इंडिया में था तो मैं इस उस टाइम मुझे ज़रूरत पड़ा तो मैंने लगवाया, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई और लिया उसने। ठीक है, तो कोई भी Telecom Domain की सर्विसेज लेने से पहले इन्फॉर्मेशन देनी पड़ती है, कहाँ कहाँ आपको सर्विस चाहिए, घर नंबर कितना है, घर का नाम क्या है, आसपास कोई लोकेशन दीजिए, ठीक है, लैंडमार्क बताइए, जिप कोड बताइए, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है। उसके बाद जो स्लाइड हम नेक्स्ट आते हैं, हम कौन कौन सा सर्विसेज देंगे, कस्टमर किस तरह का रिक्वायरमेंट है। हो सकता है कस्टमर का बहुत हाई फाई रिक्वायरमेंट हो तो हाई फाई सर्विसेज देंगे, तो उस तरह का hi fi billing billing system generate होगा। मेरी बात समझ रहे हैं? तो यही था मेरे फ्रेंड्स। अब इस पर कोई क्वेश्चन तो मुझे नहीं लगता है कि आपको क्वेश्चन क्वेश्चन कुछ होगा। अगर अभी भी आपको Billing System में कोई कन्फ्यूजन है, और invoice क्या है, देखिए मैं बता दे रहा हूँ, invoice कुछ नहीं है, सारे ये Billing System के फ्लो को फाइनली invoice कहते हैं, जो कि रसीद में कट कर आता है। ठीक है, बस वही invoice है। Billing System invoice में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो आप बेफिक्र रहें। ठीक है, तो ये Billing System का जो प्रोसेस था, एक ये प्रोसेस, दूसरा ये प्रोसेस और तीसरा ये प्रोसेस। तो ये एक प्रोसेस गया। फिर उसके बाद मैंने OSM और UIM में चेक किया, तो ये सारे प्रोसेस, सारे फ्लो को हम Billing System कहते हैं और इसका जो जनरेट होता है रिसिप्ट उसको invoice कहते हैं। तो अब कुछ नहीं है बताने को। अगर आप भी, भी आपको कोई कन्फ्यूजन है Telecom Domain के बारे में तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करना। मैंने बहुत अच्छे से बता दिया है कि हमारी कंपनी में काम कैसे होता है और सारी Telecom Domain की कंपनी यही फ्लो अपना चलाती है, अपने सारे सर्विसेज को ऐसे ही देती है। ठीक है, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना। अगर कोई कन्फ्यूजन हो या कुछ गलतियाँ हुई हो मेरे साइड से तो I am really sorry for that, पर <laughs> मैंने ऐसे कुछ <laughs> इन्फॉर्मेशन नहीं दी है जिससे किसी कंपनी को एक्सप्लॉइट किया जाए। मैंने सिर्फ वही बताया है जो इन्फॉर्मेशन एक देनी चाहिए थी। मैंने किसी कंपनी का कोई भी एक्सप्लॉयटेशन नहीं दिया, तो इसलिए मुझे उम्मीद है कि मैंने किसी कंपनी को टारगेट नहीं किया है कि वो एप्लीकेशन कौन-कौन सा यूज़ करते हैं। एक्चुअली में क्या होता है कि ये थोड़ा गलत तरीका है, किसी भी कंपनी के प्राइवेसी को ब्रेक नहीं करना चाहिए, तो इसलिए मैंने इसमें कोई प्राइवेसी को ब्रेक नहीं करा। ठीक है, और मैंने बस, मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को नॉलेज हो Telecom Domain के बारे में, तो इसलिए मैंने आपको वीडियो बनाया। और फाइनली किसी ने कमेंट भी किया था कि वो Billing System के बारे में जानना चाह रही हैं, तो मैंने स्पेशली बनाया कि हो सकता है और भी लोग के मन में सवालात हों, क्वेश्चंस हों कि क्या है Billing System और, और invoice. तो हम ऐसे करते हैं Billing System invoice। वीडियो को एक दो बार रिपीट करके ज़रूर देखना, तो बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा। इसमें कोई मतलब रॉकेट साइंस नहीं है। Okay friends, have a nice day, जय हिंद। और वीडियो को कंटिन्यू वॉच करते रहो, लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Have a nice day.